Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम weather, climate and adaptation in animals chapter को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस चैप्टर में हम उसके नोट्स को कवर करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट इट. सबसे पहले है weather. Weather क्या होता है? The day to day conditions of the atmosphere at a place with respect to the temperature, humidity, rainfall and wind speed etcetera is called a weather at a place. अब आप देखते होंगे कि कभी कभी क्या होता है कि जिस जगह पे आप रह रहे हो, ठीक है, जैसे अगर आप ओके तो लेट्स कंसिडर गुजरात में अगर आप रह रहे हो, जिस जगह पे आप रह रहे हो, गांधीनगर में कहीं पे भी, तो वहाँ पर क्या होगा, अचानक climate बदलता रहेगा। कभी बारिश हो रही होगी तो फिर अचानक से ही धूप निकल जाएगी, अचानक से बादल छा जाएंगे। तो ये जो डे टू डे कंडीशंस होती है, मतलब हर ही दिन कंडीशन बदल रहा है। आज बारिश हो रही है तो कल बारिश नहीं हो रही, कल धूप निकली है, ठीक है, डे टू डे या फिर टाइम टू टाइम ये जो फिनोमिना होता है, ठीक है, या तो टेम्परेचर में चेंज आ रहा है या फिर ह्यूमिडिटी में चेंज आ रहा है। मतलब गर्मी पहले तो मॉर्निंग में ठीक अच्छी गर्मी, अच्छा एकदम सूरज जैसे एकदम ब्राइट सनशाइन थी, बट दोपहर में होते होते ना बहुत ह्यूमिडिटी हो गई, मतलब बहुत चिपचिपी गर्मी हो गई, ठीक है। फिर रात होते ही रेनफॉल होने लग गई, ठीक है, और फिर विंड स्पीड भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो ये सारी चीज़ें जब अगर होने लग गई हैं, डे टू डे कंडीशंस या फिर टाइम टू टाइम होने लग गया है, तो इसको हम कहते हैं एक जगह का weather, उस जगह का weather हम उसे कहते हैं। अब एलिमेंट्स, मतलब weather किस पे डिपेंड होगा? ऑब्वियसली टेम्परेचर पे। अगर टेम्परेचर चेंज हो रहा है, ह्यूमिडिटी चेंज हो रही है, रेनफॉल हो रही है नहीं हो रही है, विंड स्पीड में चेंज आ रहा है, तो हम क्या कहेंगे कि हमारा weather चेंज हो रहा है। ओके, तो आई होप आपको weather की डेफिनेशन क्लियर होगी। नेक्स्ट है the maximum temperature of the day occurs generally in the afternoon while the minimum temperature occurs generally in the early morning. जब आप सुबह सुबह उठोगे तो आपको थोड़ा सा ठंडा टाइप सा फील होगा, थोड़ा सा एकदम, एंड जब दोपहर होती जाएगी तो आपको बहुत गर्मी सी फील होती जाती है। तो जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ने लगता है, जब टेम्परेचर बढ़ने लगता है तब गर्मी होने लगती है, ठीक है। तो आफ्टर आफ्टरनून में ऐसा आप फील करते हो। और जब मिनिमम टेम्परेचर होता है, जब टेम्परेचर कम हो जाता है, तो आप मिनिमम टेम्परेचर कब फील कर पाओगे, ठंडा कब फील करोगे, जब मिनिमम टेम्परेचर होगा, ठीक है। तो ये कुछ मैक्सिमम में ये हालत होती है एंड मिनिमम में ये। बारिश वगैरह हो गई तो मिनिमम टेम्परेचर हो जाएगा, या फिर अर्ली मॉर्निंग, या फिर कब अगर नाइट, देखो नाइट में भी कभी-कभी कहीं-कहीं जगह पर होती है गर्मी टाइप सी, लेकिन अगर वहीं रात में बारिश हो गई तो टेम्परेचर कैसा हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा। नेक्स्ट अब पढ़ते हैं climate के बारे में। बेसिकली पेपर में क्या पूछा जाता है, ये नहीं पूछा जाता weather क्या climate, इसके बीच में डिफरेंस पूछ लिया जाता है। तो अभी हमने weather में क्या पढ़ा था कि ये डे टू डे कंडीशंस होता है, डे टू डे फिनोमेना होता है, चेंज होता ही रहता है, दो दो मिनट में चेंज होगा। बट अगर मैं आपसे कहूँ राजस्थान में क्या होता है, ठंडी होती है या गर्मी, तो आप फटाक से बोलोगे कि वहाँ पे तो गर्मी होती है। बट क्या पता वहाँ जो बंदा अभी रह रहा है, उस पर्टिकुलर एक जगह पे जो बंदा रह रहा है वहाँ पर बारिश हो रही हो, ठीक है, आपने तो बोल दिया कि गर्मी हो रही है, तो आप बोलोगे मैं तो climate के बारे में बात कर रहा था, ठीक है, कि मतलब अगर हम एक पूरा निकाले, जैसे सेंसस वगैरह होता है, पूरा रिकॉर्ड निकालें, ठीक है, पिछले 25 सालों का, पिछले 30 सालों का अगर हम रिकॉर्ड निकालें तो वहाँ पर बेसिकली गर्मी पड़ती है। अगर ठंडी भी आ जाए ना तो भी वहाँ पर गर्मी वाली फीलिंग आती है दोपहर में, ठीक है। तो the average weather pattern taken over a long time, तो जो एवरेज मतलब हम पिछले 30 साल से देखते आ रहे हैं, हमने एवरेज निकाला है, हमारा जो weather का पैटर्न है उसका एवरेज जब हमने निकाला तो हमें पता लगा कि राजस्थान में मोस्टली गर्मी है, मतलब हॉट climate रहता है राजस्थान में, ठीक है। अब मैं आपकी शिमला की बात करूँ कि शिमला में आप मुझे बताओ कैसा वहाँ पर अभी climate होगा, ठीक है, उस जगह का weather बताओ, ठीक है। तो आप मुझे उस जगह का climate बताओगे, बोलोगे शिमला में जो है अभी ठंडी से ठंडी पड़ रही होगी, बट क्या पता वहाँ पर धूप निकली हो, हो सकता है। तो धूप निकलना क्या है, वहाँ का डे टू डे कंडीशन है, वो कभी भी चेंज हो सकता है, तो उसे हम weather कहेंगे। बट हमने पिछले 25 सालों से 30 सालों से देखते आ रहे हैं कि weather, अगर हमने पिछले 25 सालों से शिमला का weather पैटर्न निकाला, ठीक है, weather रिकॉर्ड निकाला और उसका एवरेज निकाला हमने, तो एवरेज से हमें पता लगा कि वहाँ पर मोस्टली ठंडी होती है। तो वो ठंडी क्या है, वो कोल्ड क्या है, उस जगह का climate है। अब अभी हमने जम्मू कश्मीर और शिमला ले लिया, अब हमने ले लिया राजस्थान, अब हम लेते हैं तमिलनाडु वगैरह साइड में। तमिलनाडु के साइड में क्या होगा, वहाँ पर मैं आपसे पूछूँ तो आप बोलोगे वहाँ पर बारिश, अच्छा मैं असम साइड बोल देती हूँ तो आप बोलोगे वहाँ पर बारिश होती है, बट क्या पता अभी वहाँ पर अच्छी खासी धूप निकली हो, बारिश ना हो रही हो, ठीक है। तो वो जो चीज़ है वो डे टू डे वो है weather. एंड जो वहाँ पर कौन सा climate रहता है, हॉट एंड ह्यूमिड climate. तो weather आप किसी जगह का नहीं बता सकते हो अगर आप उस जगह पर प्रेजेंट नहीं हो। अगर आप अभी राजस्थान में और आसाम में नहीं हो तो आप आसाम का weather बता पाओगे नहीं, लेकिन अगर आप आसाम का climate बता पाओगे कि आसाम का climate होता है हॉट एंड वेट climate, ठीक है, मतलब वहाँ पर गर्मी भी होती है एंड बारिश भी हो, होती रहती है, तो वहाँ पर चिपचिपी सी गर्मी होती है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट लाइन देखते हैं, if temperature of a place is high most of the time, अगर एक जगह का टेम्परेचर ज़्यादातर टाइम हाई रहता है तो मतलब वहाँ का climate क्या है, hot. If temperature of a place have heavy rainfall, अगर एक जगह एक जगह है वहाँ पर मोस्टली बारिश होती ही रहती है, मोस्टली टाइम बारिश होती रहती है और climate भी बहुत हॉट सा रहता है, तो आप बोलोगे कि वहाँ का क्या है, हॉट एंड वेट climate है। तो राजस्थान का हॉट एंड वेट climate नहीं होगा क्योंकि राजस्थान में कहाँ बारिश होती रहती है, वहाँ पर तो गर्मी ही होती रहती है। अब नेक्स्ट है, तो ये है कुछ कि केरला में hot and wet climate, Jammu Kashmir में मॉडरेटली हॉट एंड वेट, ठीक है, मोस्टली कम बारिश होती है एंड थोड़ी सी गर्मी भी हो जाती है। राजस्थान में hot and dry and north east area, north east area मतलब ये क्या है, north south west and east. तो नॉर्थ ईस्ट एरिया मतलब इस जगह पे जितने भी एरियाज आते हैं, जम्मू कौन से, उत्तर प्रदेश, बिहार, ये वाली साइड आती है, इधर वेट होगा। ओके, नेक्स्ट अप अभी तक हमने सिर्फ, अब हम बात करते हैं पोलर रीजन्स की। पोलर रीजन्स कहाँ पर सिचुएटेड होंगे? पोल्स में, ठीक है। ये आपका अर्थ है, अर्थ है, यहाँ पर क्या होते हैं? पोल्स होते हैं इस इस कोने में, ठीक है। यहाँ यहाँ बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, यहाँ सूरज इतने अच्छे से पहुँच नहीं पाता है। अर्थ के नीचे कभी सूरज को सुना है? दे, आ, कोई बोलता है नहीं, सूरज हमेशा कहाँ होता है? इक्वेटर पे, थोड़ा सा ऊपर या फिर थोड़ा सा नीचे, मतलब नॉर्थ में या फिर साउथ में होता है। पूरा एकदम पोल पे नहीं प्रेजेंट होता है, तो पोल पे एकदम ठंडी होगी, ठीक है। अब पोल पे कौन कौन से रीजन्स आते हैं, मतलब कौन कौन से कंट्रीज, कौन कौन से कॉन्टिनेंट्स वहाँ पर आते हैं? Canada, Greenland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Alaska जो कि यूएसए में है, साइबेरियन रीजन जो कि रशिया, रशिया आ जाता है थोड़ा सा इस तरफ, ठीक है। तो ये कुछ एरियाज हैं जो कि पोल्स की तरफ प्रेजेंट है। अब पोल्स में तो बहुत ठंडी होती है, ठीक है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, अब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कौन कौन सी जगह पर होता है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का मतलब, मतलब जहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हो रही हो। अब बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो जाहिर सी बात है फॉरेस्ट तो उगेगा ही, ठीक है। और तो नाम रख दिया रेन फॉरेस्ट। अब ट्रॉपिकल क्यों रखा है? ट्रॉपिकल इसलिए रखा है क्योंकि थोड़ी सी गर्मी टाइप सी भी होती है और वो ट्रॉपिकल रीजन में प्रेजेंट होता है। ट्रॉपिकल मतलब इस इधर वाले एरिया, ये होता है ट्रॉपिकल, ये होता है सब ट्रॉपिकल रीजन, आपने जियोग्राफी में पढ़ा होगा, इसलिए इसका नाम रख दिया है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। वहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है जिसकी वजह से फॉरेस्ट उग रखा है। एंड एक प्रेजेंट कहाँ पर होता है? ट्रॉपिकल एरियाज में, मतलब इक्वेटर के नॉर्थ साइड पे। तो कौन कौन सी जगह है? India, Malaysia, Indonesia, Brazil, Republic of Congo, Kenya, Uganda and Nigeria. ये सारे रीजन्स हैं, आप लर्न कर लेना टू या थ्री। अब नेक्स्ट है, अब ये आपकी बुक में कुछ बता रखा है, the weather reports are prepared by the meteorological department of the government. अब weather रिपोर्ट्स भी तो ऐसे weather रिपोर्ट्स आपने देखे होंगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से weather रिपोर्ट्स होते हैं। तो ये weather रिपोर्ट्स कौन बनाता है? ये मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो कि गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं वो बनाती हैं। दिस डिपार्टमेंट कलेक्ट, ये डिपार्टमेंट करती क्या है बेसिकली, क्या टेम्परेचर होगा, कितने स्पीड में विंड ट्रैवल करेगी, ठीक है, ये आप देख सकते हो। ये थर्सडे का बता रखा है, वेडनेसडे का और ये ट्यूसडे का। यहाँ पर विंड स्पीड बताई है एंड यहाँ पर टेम्परेचर बताया कि फील्स लाइक कुछ ऐसा होगा, ये भी एक्यूरेट नहीं हो सकता है, ठीक है। And makes the weather predictions, ये weather प्रिडिक्शंस करते हैं, मतलब कि हाँ पक्का कंफर्म नहीं है कि यही होगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और चीज़ बता रखी है कि rainfall is measured by an instrument, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, कि रेनफॉल, बारिश को हम किससे मेजर करते हैं? रेन गॉज से। किससे? रेन गॉज से। ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का होता है जिसमें बारिश की बूंदें पड़ती है और हो जाता है। It is basically a measuring cylinder. ये कैसा दिखता है? मेजरिंग सिलेंडर की तरह कुछ इस तरीके का ये दिखता है, with a funnel at the top. ये आप देख रहे हो यहाँ पर एक फनल है, ठीक है, जो कि क्या करता है, रेन वाटर को कलेक्ट करता है। अब आपको ये नहीं सीखना कैसे मेजर करता है, कितना मेजर करता है, बस इतना जानना है कि एक इंस्ट्रूमेंट होता है रेन गॉज जो कि एक सिलेंडर टाइप का होता है, ठीक है, ऐसे है ना सिलेंडर, ऐसे टाइप का है, सिलेंडर टाइप का होता है एंड ऊपर एक इसके फनल होता है जो कि रेन वाटर को कलेक्ट करता है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट है पोलर रीजन्स। एक्सट्रीम climate होता है पोलर रीजन्स में, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम climate होता है। For six month For six months, the sun does not set at the poles, while for the next six months, the sun does not rise. जैसे हमारे तरफ क्या होता है कि पहले सिक्स मंथ्स में मोस्टली जो है, पहले सिक्स मंथ्स में नहीं कह सकते, जैसे जनवरी, फरवरी और इधर से लिया हमने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और थोड़ा सा मार्च। इन ये पहले ये इतने सिक्स मंथ्स में क्या होता है, ठंडी सी पड़ती है, फिर बाकी के सिक्स मंथ्स में गर्मी पड़ती है और उसी में थोड़ा ऑटम सीजन, रेनी सीजन आ जाता है। ओके, विंटर के इधर से स्टार्टिंग में कौन सा सीजन आता है, ऑटम। पोल्स में लेकिन कुछ अलग होता है। पोल्स में क्या होता है, पहले छः महीने के लिए जो सन है वो आ, सेट ही नहीं होता, मतलब जो है सनराइज ही हो रखा होता है, और फिर बाद के छः महीने के लिए sun does not rise, sunrise ही नहीं होता। पहले छः महीने में सनराइज ही रहता है, फिर लास्ट के छः महीने में राइज रहता ही नहीं, और ऐसे पूरे बारह महीने कंप्लीट। अब नेक्स्ट पोलर बियर के बारे में पढ़ते हैं। अब देखो हमने क्या चैप्टर का नेम क्या था, weather, climate and adaptations of animal. Weather हमने पढ़ लिया है, climate हमने पढ़ लिया है। अब डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स का एडेप्टेशन क्या है, मतलब वो कहाँ रहते हैं और वो अपने आप को ऐसे अडेप्ट कैसे कर पाते हैं। जैसे पोलर बियर इतने स्नो में रहता है, वो कैसे अपने आप को वहाँ एडजस्ट कर पा रहा है, उसके अंदर ऐसे क्या फीचर्स हैं, तो वही अब हम पढ़ेंगे। आपके बुक में कुछ इस तरीके से टेबल बनी हुई है, तो मैंने नहीं आ, सोचा कि मेरे को कोई और नोट्स बनाने की ज़रूरत पड़ रही होगी इसके लिए। तो यही टेबल अगर आप पढ़ लो कि पोलर बियर के ये सारे फीचर्स हैं, तो आपको आ, क्योंकि मोस्टली कितने मार्क्स का आएगा, दस मार्क्स का एक क्वेश्चन नहीं होता है, पाँच मार्क्स तक ही होता है। तो अगर आप इसमें से कोई पाँच पाँच फीचर्स अच्छे से लर्न कर लो तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। अब यहाँ पे पढ़ते हैं, जो पोलर बियर होता है, it has a very strong sense of smell. उसकी बहुत ज़्यादा क्या होती है, स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल होती है, वो बहुत अच्छे से स्मेल कर सकता है, ठीक है। अब इससे क्या होता है, it helps the bear to locate and catch its prey. इसकी वजह से क्या होता है, ये फर्स्ट है जिसका रीज़न है ये, इससे वो अपने प्रे को, अपने खाने को आसानी से लोकेट कर सकता है। दूसरा है कि इट हैज़, दूसरा ये है इट हैज़ अ लॉन्ग, अब ये मत करना कि फर्स्ट ये लिखा तो सेकंड ये लिख दो, नहीं, फर्स्ट का रीज़न है ये। सेकंड है it has a long curved and sharp claws. इसके बहुत ही ज़्यादा शार्प क्या होते हैं, क्लॉज होते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे पंजे होते हैं। इससे क्या होता है, ये आइस पे चल सकता है, ठीक है, इसका रीज़न है ये। अब थर्ड देखो, थर्ड क्या होता है, it has a layer of fat under its skin. मतलब स्किन तो है ही, फिर नीचे मोटा सा फैट, फैट की लेयर है, ठीक है, मोटापा है बहुत, आप देखते ही होगे पोलर बियर कितना ज़्यादा मोटा होता है। तो अब इसका क्या फ़ायदा है, किसी पोलर बियर को देखा है बहुत पतला सा सुकड़ा सा, नहीं, ठीक है। तो ये फैट क्या होता है, इंसुलेट। इंसुलेट का क्या मतलब हुआ, जो अपने आसपास से ही जो है कंडक्टर, मतलब कंडक्टर क्या होता है, जो हीट ट्रांसफर होने दे, इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफर होने दे। इंसुलेटर क्या होता है, जो हीट ट्रांसफर ना होने दे। मतलब पोलर बियर के बॉडी के अंदर जितनी भी हीट है, जितनी भी गर्माहट है, वो ये फैट बाहर न जाने नहीं देगा। तो the fat insulates its body from the cold, cold से एंड कीप इट्स वार्म, और उसको वार्म रखती हैं, ठीक है, ये इसका थर्ड का रीज़न है। फिर फोर्थ ये है, फोर्थ ये नहीं है, फोर्थ ये है। It has two thick layers of a fur. इसकी दो thick layers of a fur होती है, मतलब एक फर है उसके ऊपर दूसरी मोटी मोटी जो है फर है। इससे क्या होता है कि उसको इतने कोल्ड weather में वार्म, बहुत वार्म फील होता है। नेक्स्ट है इट्स प्रिडेटर, ओके ये है फिफ्थ, ये है फिफ्थ, ये है the white fur is not easily visible in the snowy white background. तो वाइट फर, अब आपको एक क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि जो पोलर बियर का वाइट फर है वो उसको, आ, उसके प्रीडेटर से उसको कैसे बचाता है? वो ऐसे बचाता है कि उस, the white fur is not easily visible in the snowy white background. उसका जो वाइट फर है वो वाइट बैकग्राउंड में इजीली विजिबल नहीं होता है, ठीक है, जिसकी वजह से उसके प्रेडेटर्स और प्रे जो हैं वो उसे नहीं देख पाते हैं और उसका शिकार भी नहीं कर पाते हैं। ओके, तो ये पोलर बियर के कुछ फीचर्स थे। अब नेक्स्ट क्या है, penguins. White merges well, white merges well. अब पेंगुइन्स जो होते हैं वो पूरे वाइट तो होते नहीं है, थोड़ा सा उनके स्किन पे ब्लैक होता है, ठीक है। कुछ पेंगुइन्स इस तरीके के, कुछ इस तरीके के होते हैं, ठीक है, different types of penguins are there. तो white merges well with the penguins white snowy background. अब पेंगुइन्स भी कहाँ रहते हैं, स्नो में ही रहते हैं, तो जो उनका वाइट कलर है वो तो स्नो के साथ मैच कर जाता है। Thick skin and a lot of fat to protect penguins from the cold, ठीक है। अब उनकी जो थिक स्किन होती है, जो मोटी स्किन है, और उनके बॉडी में बहुत सारा फैट होता है, ठीक है। जो अभी आपने ये चीज़ देखी कि जो लोग स्नो में रह रहे हैं, ठीक है, जो जितने एनिमल स्नो में रह रहे हैं उनकी, उनके पास फैट है, जिसकी वजह से उनके बॉडी के अंदर की गर्माहट क्या कर रहा है, बाहर नहीं जा पा रही है, ठीक है, जिसकी वजह से वो कोल्ड फील नहीं करते हैं। Thick skin and a lot of fat किससे बचाती है इन्हें, कोल्ड से बचाती है। Penguins huddle together so they can feel warm. Penguins क्या होते हैं, आपस में झुंड बना लेते हैं, ठीक है। जब भी कोई ठंडी हवा आ रही होती है, बहुत तेज़ हवाएं वगैरह चल रही होती है, तो ये आपस में हडल हो जाते हैं ऐसे, ठीक है, टुगेदर, तो जिसकी वजह से इनको थोड़ा सा गर्म फील होता है। They are the good swimmer, ये बहुत अच्छे स्विमर्स होते हैं बिकॉज ऑफ वेब स्पीड, क्योंकि इनके पास होते हैं वेब स्पीड और इनकी होती है स्ट्रीमलाइन बॉडी, ठीक है। तो ये सारे कुछ पेंगुइन्स के क्या हैं फीचर्स। अब नेक्स्ट है एनिमल्स। अब एनिमल्स, जो एनिमल्स पोलर रीजन में रहते हैं, कुछ फिशेज होती हैं, सारी फिशेज नहीं, कुछ फिशेज होती हैं, मस्क ऑस्कन होता है, रेंडर्स होते हैं, फॉक्सेस, कुछ फॉक्सेस होते हैं, सील्स होते हैं, वेल्स होती हैं और कुछ बर्ड्स होती हैं जो कि पोलर रीजन में सर्वाइव कर पाती हैं। ओके, अब नेक्स्ट है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के बारे में पढ़ते हैं। स्नो वाले चीज़ें पढ़ ली, अब थोड़ा रेन फॉरेस्ट के बारे में पढ़ते हैं। रेन फॉरेस्ट का अगर आपको पूछे रेन फॉरेस्ट कहाँ प्रेजेंट है, तो अपने इंडिया से अच्छा एग्जाम्पल तो उसका कहीं नहीं मिलेगा, तो इंडिया ज़रूर लिखना। नेक्स्ट है hot climate due to location around the equator. तो सबसे पहले ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मिलता कहाँ है? ये हमारी अर्थ है, ये बीच में इक्वेटर है, यहाँ पर कैसा climate रहता है? हॉट। कैसा climate रहता है? हॉट। हॉट climate रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि इसका लोकेशन है इक्वेटर के अराउंड, और इक्वेटर पे तो सन प्रेजेंट रहता ही है। इन कोल्डेस्ट मंथ, अब ठंडी के टाइम पे क्या होता है, temperature is generally about 15 degree Celsius and during hot summers temperature may cross 40 degree Celsius. मतलब ठंडी के टाइम पे तो चलो ठीक है 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर रहता है, मतलब थोड़ी बहुत गर्मी रहती है। बट जब समर्स होते हैं, अब समर्स भी नहीं कहा है, कहा है हॉट समर्स। हॉट समर्स में क्या होता है कि टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस को क्रॉस कर जाता है। This regions get a plenty of rainfall. अब जैसा कि बताया यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्या होती है, गर्मी पड़ती है, एंड यहाँ पर साथ में क्या होता है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहाँ कहाँ प्रेजेंट है, इंडिया में ही बता रखा है कहाँ प्रेजेंट है, वेस्टर्न घाट में और आसाम में प्रेजेंट है इंडिया में। अब बाकी जगहों की बात कर लेते हैं। South East Asia, Central America and Central Africa में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट प्रेजेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब कौन कौन से एनिमल रहते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में? मंकीज रहते हैं, एप्स रहते हैं, गोरिल्लाज रहते हैं, tigers, elephant, leopards, lizard, snakes, birds, insect. अब हम आगे क्या पढ़ने वाले हैं? अब हम आगे पढ़ेंगे इन्हीं एनिमल्स के बारे में। ये जितने एनिमल्स यहाँ लगे इनमें से कुछ एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे कि ये यहाँ रह कैसे लेते हैं इतनी बारिश में, इतने घने जंगल में, ठीक है, थोड़ी सी चिपचिपाहट गर्मी में ये रह कैसे लेते हैं, ठीक है। और कौन कौन से एनिमल्स हैं ऐसे? सबसे पहले है red eyed frog. Red eyed frog, they have a sticky pads on its feet to climb trees on which they lives. अब आप इनके फीट देख रहे हो कैसे हैं, तो इनके जो फीट हैं बहुत स्टिकी पैड्स की तरह हैं, ठीक है, बहुत चिप चिपे से हैं, ठीक है, कि जो ट्रीज हैं, जो लीव्स हैं उसमें चिपक से जाते हैं अगर ये एक बार अपने पैर रखे तो, ठीक है। Climb trees on which they lives, जिस पे ये रहते हैं, ठीक है। तो रेड आइड फ्रॉग इसलिए ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में रहना पसंद करते हैं क्योंकि आसानी से किसी भी पेड़ पर चढ़ सकते हैं, किसी भी पत्ते पर चढ़ सकते हैं, इसलिए ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। कौन से फ्रॉग? सारे फ्रॉग नहीं, red eyed frog. Red eyed frog क्यों? क्योंकि ये आसानी से रह सकते हैं पेड़ पे, लेकिन बाकी फ्रॉग्स नहीं रह सकते, वो पानी में रहते हैं इसलिए। ओके, नेक्स्ट है मंकीज। कुछ मंकीज ऐसे होते हैं, ठीक है, क्योंकि मंकीज आपको पता ही होगा कि इनको पेड़ कितने पसंद है, पेड़ पे बनानास वगैरह उगते हैं और इनको आ, अपनी लाइफ ही ज़्यादा पसंद है और ये उछलना कूदना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो monkeys have a long tail, monkey की इतनी बड़ी बड़ी पूंछें होती हैं, ठीक है, जिसकी वजह से वो ब्रांचेस को ग्रास्प कर सकते हैं, ठीक है, ब्रांचेस को अपनी तरफ खींच कर उसमें से जो भी उनको चाहिए वो कर सकते हैं। तो ट्रीज एक तरीके से इनके अंदर ऐसे फीचर्स हैं जो इनको ट्रीज पर रहने पर मजबूर कर देते हैं, ठीक है। तो which help them to live on a trees. इनकी लॉन्ग टेल जो है वो एक बहुत बड़ा कारण है ट्रीज पे रहने का, ठीक है। नेक्स्ट कौन से एनिमल रहते हैं? बर्ड टुकान। बर्ड टुकान जो होती है इसकी बहुत बड़ी बीक होती है, ठीक है, which helps toucan to reach the fruit on the branches, जिसकी वजह से क्या होता है पेड़ पर चाहे जितनी दूरी पर भी फ्रूट लगाओ ये आसानी से उसको तोड़ लेगी। हालांकि वो अलग बात है, इसके पास पंख है तो ये उड़ के भी जाके तोड़ सकती है। ओके, बर्ड टुकान। अभी हमने कितना पढ़ा? रेड आइड फ्रॉग पढ़ा, मंकीज पढ़ा, बर्ड टुकान पढ़ा। अब कौन से और एनिमल्स हैं? Many tropical animals have the sensitive hearing, sharp sight, thick skin and a skin color, which helps them to camouflage by blending with the surroundings to protect them from the predators. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको पेपर में पूछ लिया जाएगा कि एनिमल्स में ऐसी क्या चीज़ है जिससे वो अपने प्रीडेटर से बच सकते हैं।
अच्छा, प्रीडेटर्स क्या होता है और प्रे क्या होता है? प्रे होता है, ये एक एनिमल है, एक एनिमल है जो इस एनिमल का जो नाश्ता है वो क्या है इसके लिए प्रे, और अगर कोई और एनिमल आके इसका शिकार कर जाए इसका, तो ये हो गया उसके लिए प्रेडेटर और ये है उसका प्रे। ओके, तो बहुत सारे ऐसे ट्रॉपिकल एनिमल्स हैं, बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो रेन फॉरेस्ट में रहते हैं, जिनकी हियरिंग बहुत अच्छी है, जो बहुत अच्छा देख सकते हैं। देखो जंगल में एक एक आवाज़ को अच्छे से पहचानना, ठीक है, आप भी कभी जंगल में जाते हो तो एक एक आवाज़ को अच्छे से नहीं पहचान पाते हो, ठीक है, और बहुत दूर तक आपको देखना, ठीक है, आपकी बहुत ज़्यादा मोटी स्किन और आपका एक ऐसा स्किन कलर होना चाहिए, ठीक है, जैसे आपका, जैसे फ्रॉग का ग्रीन कलर होता है, फ्रॉग का ग्रीन कलर होता है, और फॉरेस्ट का भी क्या कलर होता है, ग्रीन। तो जब दोनों ग्रीन ग्रीन है तो वो क्या हो जाएगा आपस में, कैमोफ्लेज हो जाएगा, मतलब कलर आपस में ब्लेंड हो जाएगा, पता ही नहीं लगेगा, ठीक है, कि कौन सा ट्री और कौन सा फ्रॉग है, तो आप उसको इतनी आसानी से देख नहीं पाओगे। और उल्टी आपकी शार्प आई, आई साइट भी नहीं है, ठीक है, आप अच्छे से देख भी नहीं पाते हो। तो, अ, ये सब किस में हेल्प करता है, अपने प्रीडेटर्स को, अपने प्रीडेटर से खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे बिग कैट्स हो गई, लॉयंस और टाइगर्स हो गए, ये कहाँ रहते हैं, जंगल में रहते हैं। अब कुछ जंगल्स ऐसे भी होते हैं जिनकी घास बहुत सूखी सी हो जाती है, ब्राउन कलर की हो जाती है। और, अ, एनिमल्स देखो, लॉयन क्या होते हैं, बिग कैट्स होते हैं, ठीक है, टाइगर्स क्या होते हैं, बिग कैट्स होते हैं। तो ये सब क्या करते हैं आसानी से, ये, ये भी कौन से कलर के होते हैं, ब्राउन कलर के होते हैं, तो ये आसानी से अपना जो कलर है उसको ब्लेंड कर देते हैं। हाफ थिक स्किन, इनकी बहुत ज़्यादा मोटी स्किन होती है, ये इनके सुनने की क्षमता भी बहुत, जैसे ही पता लगेगा कोई एनिमल आ रहा है तो या तो ये अपने आप को कैमोफ्लेज कर लेंगे या फिर ये क्या हो जाएंगे, किसी भी ट्री के पीछे कहीं पे भी जाकर छुप जाएंगे और अपने शिकार का इंतज़ार करेंगे। ओके, या फिर अगर इन्हें पता लगेगा कि इनसे भी बड़ा कोई जानवर इनका शिकार करने के लिए आ रहा है, अगर छोटा आ रहा होगा तो वो उसके लिए प्रे होगा, बट इन कोई बड़ा आ रहा होगा जो इनका शिकार करने वाला होगा, प्रीडेटर यानी, तो ये क्या करेंगे, खुद को छुपा लेंगे। ओके, नेक्स्ट है lion tailed macaque, beard ape कहते हो जिसे। अब इसे बियर्ड, बियर्ड का मतलब क्या होता है, एक तरीके से दाढ़ी टाइप, ठीक है, आपके फेस के आसपास ऐसे पूरा हेयर उग जाना, ठीक है, तो ये होता है लॉयन टेल्ड मैकाओ। अब ये क्या होता है, ये वेस्टर्न घाट के रेन फॉरेस्ट, वेस्टर्न घाट के रेन फॉरेस्ट में पाया जाता है। इसके आसपास आप देख रहे हो सिल्वर वाइट कलर का मेन है, सिल्वर वाइट कलर का mane surrounds the head from the cheek. अब जैसे आ, इंसानों की दाढ़ी कैसी होती है, वो तो यहाँ से होती है, ठीक है, आ, फेस से होती है, बट इनका जो बियर्ड है वो पूरा हेड से लेकर के पूरा चिन तक, नीचे चीक्स, हेड, चीक्स और चिन, मतलब हेड पे आ रहा है, फिर गालों से होता हुआ पूरा चिन तक जा रहा है। ये बहुत अच्छे क्लाइंबर्स होते हैं और अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय ये पेड़ पर बिताना पसंद करते हैं, इसलिए रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। They feeds.
ये खाते क्या हैं? फ्रूट्स खाते हैं, सीड्स खाते हैं, और जो यंग लीव्स होती हैं, एकदम जो नए नए पत्ते निकले हुए होते हैं, स्टेम्स खाते हैं, फ्लावर खाते हैं। तो इसलिए ये रेन फॉरेस्ट में रहना पसंद करते हैं, क्योंकि सिटीज़ में ये सारी चीज़ें तो मिलेगी नहीं, क्योंकि सिटीज़ में तो सारे पेड़ काट दिए जाते हैं। तो यहाँ पर ये फ्रूट्स, सीड्स वगैरह खाना पसंद करते हैं। They spend most of their time on tree, और ये ट्री पे ही अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताना पसंद करते हैं। वो अलग बात है कि अपने आप को कैमोफ्लेज नहीं कर सकते, क्योंकि इनका कलर ग्रीन नहीं ब्लैक टाइप सा होता है थोड़ा। ओके, नेक्स्ट है इंडियन एलिफेंट। ठीक है, अब हमारे जो इंडियन एलिफेंट होते हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाएंगे? वो आसाम वगैरह साइड पाए जाएंगे, वेस्टर्न घाट्स, जहाँ पर रेन फॉरेस्ट होगा। ठीक है, तो ये इंडियन एलिफेंट दिखा है तो ये समझ लेना इंडियन एलिफेंट का मतलब कहाँ पाए जाएंगे? Western Ghats and Assam in India. Trunk is used as a nose, इनकी ये जो ट्रंक आपको दिखती है ये नोज की तरह इस्तेमाल करते हैं, because of which it has a strong sense of smell. क्यों? Because they have a strong sense of smell, क्योंकि ये कोई भी चीज़ को बहुत दूर से स्मेल कर सकते हैं एंड ये सब अपने खाना भी उठा सकते हैं। Their tusk are modified teeth and they can tear the bark of the trees. इनके जो टस्क होते हैं, एक्चुअली इनके जो ये दांत होते हैं, ठीक है, ये एक तरीके के टीथ की तरह होते हैं, ठीक है, जो कि एक ट्री, ट्री की जो बार्क होती है, ठीक है, वुड जो होती है, उसको भी चीर सकते हैं पूरा। लार्ज ईयर्स और इनके बड़े बड़े ईयर्स होते हैं जो कि इनको दो चीज़ों में हेल्प करते हैं। एक, इनकी हियरिंग सेंसेशन पावर इतनी ज़्यादा होती है, कोई भी चीज़ को बहुत बारीकी से सुन सकते हैं और कोई भी सॉफ्ट, कोई भी सॉफ्ट साउंड हो। And their ears also help the elephant, और इनके जो एलिफेंट के जो ईयर्स होते हैं ये इनको ठंडा रखने में हेल्पफुल होते हैं। ठीक है, हॉट एंड ह्यूमिड climate, आपने जैसा देखा ही होगा कि कितनी थोड़ी सी गर्मी, चिपचिपी गर्मी होती है, तो इसकी वजह से ये क्या कर सकते हैं, आपको उतनी गर्मी नहीं लगती होगी, मतलब अगर आपके ब्राइट सनशाइन निकली हुई है तो आपको अच्छा लगता होगा, ठीक है, बट वहीं अगर चिपचिपी गर्मी हो तो उसमें ज़्यादा इरिटेशन सी होने लगती है, ठीक है, दिमाग को भी बहुत गुस्सा आने लगता है, तो उसमें आपको एकदम अच्छी हवा चाहिए होती है। तो जब एनिमल्स के साथ भी ऐसा ही होता होगा, तो एलिफेंट्स क्या करते हैं, इनके पास बहुत अच्छा ऑप्शन है कि ये अपने ईयर्स को जो है फ्लैप कर सकते हैं। ओके, तो अभी तक हमने सारे एनिमल्स के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है, तो ये आपको सारे एनिमल्स के फीचर्स कितने कितने हैं, ऑब्वियसली फोर या फाइव या फिर थ्री आपको तो पक्का ही लर्न करके जाने हैं। अब नेक्स्ट है माइग्रेशन। माइग्रेशन आप सब पढ़ते आ रहे हो कि जब एक, जब कोई एनिमल, जैसे मोस्टली क्या होता है, बर्ड्स, मोस्टली बर्ड्स, बर्ड्स क्या करते हैं, उड़ के एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। क्यों जाते हैं? बहुत सारे एनिमल्स भी जाते हैं, क्योंकि बर्ड्स को ना विंटर बर्दाश्त नहीं होती, वो एग्स को ले नहीं कर पाते हैं या फिर, वो ऐसे, ठंडे weather में उड़ नहीं पाते हैं। अगर उड़ नहीं पाएंगे तो अपना खाना कैसे ले पाएंगे, ठीक है, तो इसलिए ये क्या करते हैं, माइग्रेट करते हैं। मोस्टली आपने बर्ड्स के बारे में सुना होगा, तो एनिमल्स भी होते हैं कुछ ऐसे। The movement of the animals from one place to another, animal जो है वन प्लेस से दूसरी जगह पर जा रहा है to tide over the adverse climate condition. क्यों जा रहा है?
क्योंकि सिर्फ और सिर्फ रीज़न है उसका climatic condition, adverse climatic condition, वो क्लाइमेटिक कंडीशन जो वो नहीं सह सकता। तो अगर तब वो एक प्लेस से दूसरी जगह उड़ के जा रहा है तो उसको हम माइग्रेशन कहेंगे। एग्जाम्पल में सबसे बेस्ट है साइबेरियन क्रेन। इसका एग्जाम्पल हमेशा याद रखना, हमेशा। साइबेरियन क्रेन जो कि, अ, साइबेरिया से आती है, कहाँ से आती है? साइबेरिया से आती है और कहाँ पर जाती है? भरतपुर में जाती है इन राजस्थान, जो कि राजस्थान में है भरतपुर। एंड सुल्तानपुर, कुछ बर्ड्स सुल्तानपुर में जाती हैं जो कि हरियाणा में है। एंड सम वेटलैंड्स, और कुछ साइबेरियन क्रेन्स कहाँ जाती हैं? नॉर्थ ईस्ट में जाती हैं, और कुछ and other parts of the India. अब आपकी बुक में क्या है माइग्रेशन के लिए? आपकी बुक में एक बॉक्स सा बना हुआ है जिसमें ये बता रखा है कि, अ, ये इनको रास्ता कैसे पता लगता है, बर्ड्स को ऐसे रास्ता याद कैसे रहता है। तो क्या पता वो किसी ट्रीज, किसी, अ, वो बार बार जाती हो तो उनको याद आ जाए। तो उसमें बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस दे रखे हैं कि, अ, बर्ड्स का भी कुछ ऐसा, अ, ट्रीज़ को ध्यान में रखते हुए, या ये ट्री यहाँ है, ये जगह, तो इन सबको देखते हुए वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकती हैं। तो ये बॉक्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इससे कोई क्वेश्चन पूछे नहीं जाएंगे, तो मैंने आपको एक बार बता दिया।
एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना एंड शेयर करना अपने क्लास ग्रुप, स्कूल ग्रुप्स में, जिससे उनको भी ये नोट्स मिल सके एंड हेल्पफुल हो। एंड एक कमेंट तो ज़रूर करना कि आपको वीडियो कैसे लगे, एंड अगर आपका कोई डाउट हो वो भी आप कमेंट कर सकते हो, एंड आपको किस चैप्टर पर कैसी वीडियोस चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट कर कर बता सकते हो। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, जिसकी वजह से आपको सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। Thank you very much.